आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि ये 11th admission में या फिर inter admission में spot admission kya hota hai, spot admission kya hota hai, spot admission kaise karte hain, spot admission kaun kar sakte hain, इसमें किनको किनको मौका मिलता है, इसमें क्या क्या डॉक्यूमेंट लगते हैं, इसमें कितने पैसे लगते हैं। क्योंकि 11th admission का जो सन, सबसे अंतिम ऑप्शन है, सबसे आखिरी चांस है, वो spot admission ही होता है। देखिए, spot admission को जानने से पहले आप ये जान लीजिए कि spot admission का जो डेट है वो फर्स्ट, सेकंड और थर्ड तीनों मेरिट लिस्ट आने के बाद सबसे अंतिम में आता है। तो पहले फर्स्ट मेरिट लिस्ट का जो अभी आया है 11th admission के लिए, पहले फर्स्ट मेरिट लिस्ट के बच्चों का एडमिशन होगा, फिर सेकंड मेरिट लिस्ट आएगा, फिर थर्ड मेरिट लिस्ट आएगा, उनका भी डेट खत्म होगा, तब जाकर के जारी होगा spot admission का डेट। और देखिए, spot admission का डेट जारी होने के साथ ही ऑनलाइन का डेट भी जारी होता है। अब spot admission में कौन बच्चे शामिल हो सकते हैं? तो spot admission में वो सारे बच्चे एडमिशन ले सकते हैं जिनका इससे पहले किसी कारण से एडमिशन नहीं हो पाया। पहला तो वो बच्चा जो इससे पहले फर्स्ट या सेकंड या थर्ड किसी मेरिट लिस्ट में उसका नाम नहीं आया, ऑनलाइन तो किया था लेकिन ना तो फर्स्ट में नाम आया, ना सेकंड में नाम आया, ना फिर थर्ड में नाम आया, किसी में नाम नहीं आया, तो ऐसे बच्चे का spot admission में एडमिशन होगा। और दूसरे वैसे बच्चे जिनका किसी कारण से एडमिशन कैंसिल हो चुका है, या तो खुद से हो चुका है या फिर अपने से करवाए हों, अगर एडमिशन कैंसिल हो चुका है तो ऐसे बच्चे भी spot admission में नामांकन कराएंगे, 11th में एडमिशन कराएंगे। और तीसरे वो बच्चे जो किसी कारण से इससे पहले inter admission के लिए ऑनलाइन आवेदन ही नहीं कर पाए, ऑनलाइन अप्लाई ही नहीं कर पाए, ऐसे बच्चों को भी मौका मिलेगा, वो भी दोबारा से ऑनलाइन करके और spot admission में अपना नामांकन 11th class में इंटर में करा सकते हैं। तो ये तो हो गई कि तीन कैटेगरी के बच्चे एडमिशन करा सकते हैं। इसमें अगर आपने पहले अप्लाई तो किया था लेकिन आपका ना तो फर्स्ट में, ना तो सेकंड में, ना तो थर्ड में किसी में नाम नहीं आया, तो ऐसे बच्चों को दोबारा से ऑनलाइन करने की जरूरत नहीं पड़ती है, उनको ना तो पैसा देना पड़ता है। ऐसे बच्चे बस सिंपली लॉगिन करेंगे OFSS के पोर्टल पर और वहां से एक लेटर निकाल लेंगे। और जो ये spot admission का लेटर निकलता है ना, उस लेटर में किसी स्कूल का नाम नहीं रहेगा, ना तो आर्ट्स लिखा रहेगा, ना साइंस लिखा रहेगा, ना फिर कॉमर्स लिखा रहेगा। तो वो इंटीमेशन लेटर जो होता है उसमें किसी स्कूल का या फिर फैकल्टी का नाम नहीं लिखा होता है। बस उसको प्रिंट निकालिए, डॉक्यूमेंट लगाइए और जो स्कूल में सीट खाली है, जो स्ट्रीम में सीट खाली है, वहां जाइए, एडमिशन करा लीजिए। तो ये तो हो गई उन बच्चों की बात जिन्होंने इससे पहले ऑनलाइन किया था पर किसी लिस्ट में उनका नाम नहीं आया, ना तो फर्स्ट में, ना तो सेकंड में, तो थर्ड में, किसी में नाम नहीं आया। अब हम बात करेंगे कि अगर किसी बच्चे का एडमिशन रद्द हो जाता, जैसे कि अगर कोई बच्चा फर्स्ट मेरिट लिस्ट में नाम आया, एडमिशन भी करा लिया जहां नाम आया और स्लाइड अप के लिए अप्लाई कर दिया, तो सेकंड मेरिट लिस्ट में उसका फिर से नाम आएगा और सेकंड मेरिट लिस्ट में जहां नाम आया वहां वो गया ही नहीं, एडमिशन कराया ही नहीं, तो उसका फर्स्ट लिस्ट में जहां पे नाम आया था, जहां पे एडमिशन करा लिया था, वहां से भी ऑटोमेटिक उसका एडमिशन कैंसिल हो जाता है। तो ऐसा बच्चा तो भाई एडमिशन उसका कैंसिल हो गया है, तो ऐसे बच्चों को भी मौका मिलता है। और साथ ही साथ अगर मान लेते हैं कि कोई बच्चा फर्स्ट या सेकंड या थर्ड किसी मेरिट लिस्ट में कहीं किसी स्कूल में एडमिशन करा लिया, लेकिन spot admission के टाइम पे उसको लगेगा लगेगा ये सोचेगा कि नहीं हमको स्कूल अब चेंज करना है, तो ऐसा बच्चा चाहेगा तो spot admission में अपने पहले वाले एडमिशन को कैंसिल करा सकता है और दोबारा से ऑनलाइन करके फिर से spot admission करा सकता है।
और साथ ही साथ ऐसे बच्चे जो इससे पहले एडमिशन नहीं कराए, यानी उनका नाम फर्स्ट लिस्ट में आया या फिर सेकंड लिस्ट में आया या फिर थर्ड लिस्ट में आया, लेकिन स्कूल बदलने की चाहत की वजह से या फिर स्ट्रीम बदलने की चाहत की वजह से उन्होंने एडमिशन ही नहीं कराया, यानी कि ऑनलाइन किया हुआ था, नाम भी आया था पर छोड़ दिया उन्होंने, चाहे वो अपने से छोड़ दिया हो या फिर किसी गलती की वजह से, जानकारी ना होने की वजह से छूट गया हो। अगर लिस्ट में नाम आया और आपका एडमिशन नहीं हो पाया तो ऐसे बच्चे भी spot admission का डेट आने पर दोबारा से ऑनलाइन करेंगे, एप्लीकेशन फॉर्म भरेंगे और फिर उसका इंटीमेशन लेटर निकालेंगे, सीट खाली चेक करेंगे, जहां सीट खाली होगा उस स्कूल में जाएंगे, आर्ट्स साइंस कॉमर्स जो पसंद है उसमें एडमिशन ले लेंगे। लेकिन ये डिपेंड करता है कि spot admission में सीट खाली रहना चाहिए तभी आपका एडमिशन होगा। लेकिन इस बात के लिए भी बिल्कुल टेंशन फ्री रहिए कि सीट खाली आपको मिल ही जाएगा, ऐसा नहीं है कि हंड्रेड परसेंट सीट फुल हो जाएगा, सीट खाली रहना बिल्कुल निश्चित है, तो उस बात का भी टेंशन नहीं ले। अब ये spot admission उनके लिए भी बेनिफिशियल है, उनके लिए भी लाभकारी है जो बच्चे अभी फर्स्ट लिस्ट में जिनका नाम तो आ गया पर स्कूल अच्छा नहीं मिला, पसंद का नहीं मिला, या फिर आर्ट्स में नाम आया साइंस में कराना चाहते हैं, कॉमर्स में कराना चाहते हैं, या साइंस में नाम आया और आर्ट्स या कॉमर्स चाहते हैं, यानी अपना स्ट्रीम बदलना चाहते हैं, ऐसे बच्चों को भी यही करना होगा। अभी फिलहाल उनको जहां पर भी नाम आया उस, उस एडमिशन का लिस्ट पर, उस इंटीमेशन लेटर पर, उस मेरिट पर नाम उनको एडमिशन नहीं करवाना होगा, उसको छोड़ देना होगा। नाम आ गया लेकिन उसको छोड़ देना होगा, एडमिशन नहीं कराना होगा। स्पॉट का डेट आएगा तो spot admission में पहले ऑनलाइन आवेदन करना होगा, दोबारा से साढ़े तीन सौ रुपये लगेंगे और उसके बाद वो इंटीमेशन लेटर निकलेगा जिसमें स्कूल का नाम और जो फैकल्टी होती है वो नहीं लिखा हुआ रहेगा। फिर जहां मन करेगा सीट खाली रहने पर वहां जाकर के एडमिशन करा सकते हैं, जिस स्ट्रीम में चाहें, जिस स्कूल में चाहें। तो spot admission हर तरह के समस्याओं का समाधान है, यानी ये अंतिम मौका होता है बच्चों को एडमिशन 11th में लेने का, इंटर में लेने का। और इस spot admission में मनचाहा स्कूल भी मिल सकता है, मनचाहा आपको स्ट्रीम भी मिल सकता है, कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। लेकिन समस्या ये है कि spot admission सबसे अंतिम में होता है, तो पूरे जुलाई भर में आपका फर्स्ट, सेकंड और थर्ड मेरिट लिस्ट का जो एडमिशन है होता रहेगा। अगस्त में आएगा spot admission का डेट, तो अगस्त में ही आपको spot admission के लिए वेट करना है और अगस्त में ही आपको spot admission कराना भी है। तो फिलहाल इस वीडियो के लिए इतना ही, हम मिलते हैं अगली वीडियो में नए अपडेट के साथ।